Hi Bachabari, very warm welcome to the channel Shipra Mishra. This is Shipra Mishra and I hope you guys are doing fine. तो यार अगर तुमको ना मतलब तुमने इस video पे क्लिक किया है तो डेफिनेटली तुम ये जानना चाहते हो कि english का CLASS 12 का पेपर कैसा रहने वाला है। मैं तुम्हें एक चीज़ तो क्लियर बता देती हूँ कि तुम ना इस video को देखे बिना भी तुम्हारा जैसा नॉर्मल चल रहा था, तुम जिस भी फंडे से पढ़ रहे थे, ये करना है वो करना है, उससे तुम नंबर लेकर आ जाओगे। तुम्हें पचपन नंबर, पचपन परसेंट नंबर चाहिए, सिक्सटी फाइव सेवेंटी फाइव तुम लेकर आ सकते हो। बट अगर तुम्हें हंड्रेड ऑन हंड्रेड चाहिए ना english के अंदर, अगर तुम ओवरऑल स्कोर अपना बेटर करना चाहते हो तो तुम्हें इस video को देखते रहना पड़ेगा, एंड तक देखते रहना पड़ेगा, क्योंकि ये video के अंदर ना हम लोग देखने वाले हैं कि सीबीएसई किस तरीके के क्वेश्चंस हमारे लिए सेट करने वाला है पेपर में, ताकि हम वैसे ही क्वेश्चंस की तैयारी करें। तो आज हम लोग पूरा जो पेपर है उसे डिकोड करने वाले हैं सीबीएसई का। एंड दस ग्यारह साल के अंदर ये चीज़ तो मैंने जान ली है कि सीबीएसई अगर Sample paper रिलीज करते हैं, एडिशनल पेपर रिलीज करते हैं, तो उसके पीछे वो आपको ये बताना चाहते हैं कि भाई ये लेवल जो है ये तुम्हें एकदम अच्छे से प्रिपेयर कर लेना है, क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस तुम्हें एग्जाम में देखने को मिल ही जाएंगे। ठीक है, तो आज हम लोग डिकोड करने वाले हैं english के पेपर को। video को लास्ट तक जरूर देखना। देखो यार, सबसे पहले अगर हम बात करते हैं यहाँ पे, तो आपको यहाँ पे रीडिंग स्किल्स देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले हमारे English के पेपर में हमारा जो सेक्शन वन आता है वो होता है रीडिंग स्किल्स का। बाईस नंबर का ये सेक्शन होता है, ठीक है, ट्वेंटी टू मार्क्स का ये सेक्शन होता है। इसमें आपको अनसीन पैसेजेस दिए जाते हैं। अब ये जो अनसीन पैसेजेस आपको यहाँ पर देखने को मिलने वाले हैं ना बच्चा, ये आपको ध्यान में रखने हैं कि ये अनसीन पैसेजेस यार, तो सबसे पहले आता है तुम्हारा रीडिंग स्किल्स जो कि बाईस नंबर का आता है, जहां पे तुम्हें अनसीन पैसेजेस देखने को मिलते हैं। यहाँ पे तुम्हारी रीडिंग स्किल्स को टेस्ट किया जाता है। अगर तुम यहाँ पर इसको देखते हो, अगर तुम यहाँ पर इस पूरे क्वेश्चन को देखते हो, पूरे पेपर को एनालाइज करते हो, तुम्हें रियलाइज होगा कि यहाँ पर आपका एक जो क्वेश्चन है, ये पूरा क्वेश्चन आपको यहाँ पे पूरा, आ, आपके अगर तुम इसे क्लोजली देखते हो तो तुम रियलाइज करोगे कि ये पूरा जो सेक्शन है ये बहुत ही डिस्क्रिप्टिव है। तो यहाँ पर आपको ये पैसेज डिस्क्रिप्टिव मिलेगा और ये जो क्वेश्चंस आपको यहाँ पर देखने को मिलने वाले हैं, यहाँ पर एक मिक्सचर देखने को मिलने वाला है तुम्हारे एमसीक्यूज और सब्जेक्टिव क्वेश्चंस का। याद रखो कि कुछ सब्जेक्टिव क्वेश्चंस ऐसे हैं जिसके अंदर तुम अगर एक शब्द के अंदर आंसर दे दोगे तो भी चल जाएगा, बट कुछ ऐसे सब्जेक्टिव क्वेश्चंस हैं जो तुमसे आगे से बोल रहे हैं कि भैया तुम्हें इसका आंसर फोर्टी वर्ड्स के अंदर देना है। तो कहने का मतलब है कि अगर तुम्हें रीडिंग सेक्शन को मास्टर करना है, अगर तुम ये बाईस नंबर हासिल करना चाहते हो, तो तुम्हें ये चीज ध्यान रखनी पड़ेगी कि डिस्क्रिप्टिव पैसेज जो है, ये डिस्क्रिप्टिव पैसेज को अगर तुम्हें एस करना है तो तुम्हें दोनों तरीके के क्वेश्चंस करने हैं, चाहे वो एमसीक्यूज हो चाहे वो सब्जेक्टिव क्वेश्चंस हो। ये भी ध्यान रखना है कि सब्जेक्टिव में भी तुम्हें वन वर्ड्स देखने को मिलने वाले हैं और उसके साथ साथ तुम्हें फोर्टी वर्ड्स में आंसर करने के लिए भी क्वेश्चंस मिलने वाले हैं। यानी तुम यहाँ पर सीखोगे कि तुम्हें खुद से आंसर बना के कैसे लिखना है, कैसे तुम पैसेज से इंस्पिरेशन लेकर खुद के वर्ड्स के अंदर अपने आंसर को लिखोगे। तो यहाँ पर ये चीजें बहुत मैटर करने वाली है। और इसके बाद में अगर हम चलते हैं तो इसी तरीके से हम लोगों को यहाँ पे क्वेश्चंस देखने को मिल जाएंगे और दूसरा हमारा टेक्स्ट जो है, दूसरा हमारा पैसेज जो है वो आ जाएगा। अब अगर हम दूसरे पैसेज की बात करते हैं तो ये फैक्चुअल पैसेज है। यहाँ पे तुम्हें काफी सारे फैक्ट्स देखने को मिलेंगे। ये चीज फिक्स्ड है बाय the way, ये बिल्कुल ऐसा नहीं होगा कि क्वेश्चन नंबर वन फैक्चुअल हो जाएगा और नीचे वाला डिस्क्रिप्टिव हो जाएगा, ये फिक्स्ड है। इसीलिए मैंने बोला CLASS 12 का पेपर एक्सपोज हो चुका है, तुम्हें तैयार रहना है कि मेरा पहला क्वेश्चन जिससे मेरा सामना होने वाला है वो एक डिस्क्रिप्टिव पैसेज होगा और मेरा दूसरा क्वेश्चन होगा एक फैक्चुअल पैसेज जिसमें बहुत सारे फैक्ट्स यहाँ पर लिखे हुए होंगे। अब ये जो पैसेज है, इस पैसेज को आप अगर नीचे तक देखते हो तो यहाँ पर तुम्हारे को क्वेश्चंस भी वैसे ही पूछे, पूछे जाएंगे। यहाँ पर तुम्हें क्वेश्चंस भी फैक्ट्स से पूछे जाएंगे। क्वेश्चंस में फिर से मिक्सचर रहेगा एमसीक्यूज और सब्जेक्टिव क्वेश्चंस का। तो तुम्हें यहाँ पर यह ध्यान रखना है कि चाहे फैक्चुअल क्वेश्चंस हो या फिर तुम्हारा डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन हो, तुम्हें आंसर खुद से लिखना आना चाहिए और एमसीक्यूज अगर तुम कर रहे हो तो तुम्हें एलिमिनेशन की टेक्निक आनी चाहिए। अगर तुम्हें ये दोनों चीजें आती है तो तुम 22 मार्क्स एकदम से अपने मुट्ठी में कर सकते हो। इसके बाद आता है तुम्हारा क्रिएटिव राइटिंग स्किल्स। ये आपका सेक्शन बी है। सेक्शन बी 18 मार्क्स का है। सेक्शन बी 18 मार्क्स का है। तुम्हारा क्वेश्चन नंबर थ्री जो है वो फिक्स्ड है। तुम्हारा क्वेश्चन नंबर थ्री नोटिस पे होने वाला है। तुम्हें ये ध्यान रखना है कि ये स्कूल नोटिस बोर्ड के लिए या तुम्हारे सोसाइटी नोटिस बोर्ड के लिए ये क्वेश्चन होगा ही होगा। एक कंपलसरी क्वेश्चन है जिसमें तुम्हें दो ऑप्शन दिए जाएंगे और तुम कोई सा भी ऑप्शन कर सकते हो। दैट मींस अगर तुम्हें ये चार नंबर अपने मुट्ठी में करने हैं तो तुम्हें सिंपली नोटिस का फॉर्मेट अच्छे से आना चाहिए और बेसिक नोटिस में लिखी जाने वाली बातें तुम्हें ध्यान में रहनी चाहिए। अगर तुम वो ध्यान में रखते हो तो तुम दोनों में से कोई सा भी क्वेश्चन कर सकते हो और तुम्हें चार में से चार नंबर मिलेंगे। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर फोर भी फिक्स्ड है। क्वेश्चन नंबर फोर की अगर हम बात करते हैं तो यहां पर तुम्हें हमेशा इनविटेशन मिलेगा ही मिलेगा। ये क्वेश्चन नंबर फोर जो है इसके अंदर तुम्हें चार चीजें देखने को मिल सकती है। यहाँ पे तुम्हें दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे जिसमें तुम्हें चार चीजें देखने को मिल सकती है। तुम्हारा फॉर्मल और इनफॉर्मल इनविटेशन और फॉर्मल और इनफॉर्मल रिप्लाई। तुम्हें इन चार चीजों में से कुछ भी यहाँ पर देखने को मिलेगा। इसका मतलब है कि अगर तुम्हें यहाँ पर इसको, इस सेक्शन को बहुत अच्छे से करना है, इस क्वेश्चन को बहुत अच्छे से करना है, तो या तो तुम एक फॉर्मल इनविटेशन और फॉर्मल रिप्लाई तैयार कर लो, या तुम इनविटेशन इनफॉर्मल और इनफॉर्मल रिप्लाई तैयार कर लो। अगर तुम इसमें से कोई भी दो चीज़ें अच्छे से प्रिपेयर कर लेते हो तो तुम्हें यहाँ पर वो कहीं ना कहीं मिल ही जाएंगे, ठीक है। इसके बाद में हम लोग देखते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव। क्वेश्चन नंबर फाइव की अगर हम बात करते हैं तो क्वेश्चन नंबर फाइव के अंदर भी तुम्हारे को फिक्स पेपर मिलेगा। क्वेश्चन नंबर फाइव में अगर तुम ऊपर वाला जो तुम्हारा क्वेश्चन है इसको अगर तुम देख रहे हो तो यहाँ पर ये जॉब एप्लीकेशन का क्वेश्चन है। जॉब एप्लीकेशन का क्वेश्चन जिसके अंदर तुम्हें एक एडवर्टीजमेंट दिया हुआ है और तुम्हें बोला है कि तुम्हें इसे देखकर तुम्हें अपना बायोडेटा तैयार करके जॉब एप्लीकेशन लिखनी है। इसका मतलब ये है कि तुम्हारे को जॉब एप्लीकेशन में हमेशा इस तरीके का क्लू दिया जाएगा, इस तरीके का क्लू तुम्हें मिलेगा जॉब एप्लीकेशन में। और तुम्हें जो दूसरा क्वेश्चन यहाँ पर देखने को मिलने वाला है वो मिलने वाला है आपके लेटर टू दी एडिटर का। तो ये क्वेश्चन भी फिक्स्ड है। जॉब एप्लीकेशन और लेटर टू एडिटर के बीच में तुम्हें ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसका मतलब ये है कि तुम चाहो तो लेटर टू एडिटर प्रिपेयर कर सकते हो या फिर तुम चाहो तो जॉब एप्लीकेशन प्रिपेयर कर सकते हो। बट एज अ टीचर मैं तुम्हें हमेशा सजेस्ट करूंगी कि तुम्हें दोनों प्रिपेयर करनी चाहिए, क्योंकि जब तुम यहाँ पे दोनों को इक्वली प्रिपेयर करके जाते हो पर किसी एक की प्रैक्टिस ज्यादा करके जाते हो तो तुम्हें एक अपर हैंड मिलता है क्योंकि तुम चूज कर सकते हो। अगर बाई चांस तुम लेटर टू एडिटर अच्छे से प्रिपेयर करके गए और जॉब एप्लीके और जब तुमने देखा तो तुम्हें लेटर टू एडिटर बहुत टफ लगा, अच्छे से प्रिपेयर किया था पर वो बहुत टफ है, तो तुम जॉब एप्लीकेशन भी नहीं कर पाओगे क्योंकि वो तो तुमने अच्छे से प्रिपेयर ही नहीं किया था, तो तुम्हारा ऑप्शन जो है वो लिमिट हो जाएगा। इसीलिए तुम दोनों को इक्वली प्रिपेयर करो, प्रैक्टिस किसी एक की ज्यादा करो। इसके बाद में आखिरी क्वेश्चन जो तुम्हें यहाँ पर देखने को मिलेगा ये भी फिक्स्ड है, और ये जो क्वेश्चन है ये क्वेश्चन के अंदर तुम्हें यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा रिपोर्ट, ठीक है, ऑप्शन देखने को मिलेगा रिपोर्ट और तुम्हारे आर्टिकल में। तो ये तुम्हारे लिए एकदम फिक्स रहने वाला है, ये रिपोर्ट या आर्टिकल में तुम्हें क्वेश्चन देखने को मिलने वाला है। एक चीज जो यहाँ पर बहुत ही अच्छी है वो ये है कि तुम्हें रिपोर्ट और आर्टिकल इनफैक्ट जितना भी तुम्हारा राइटिंग सेक्शन है उसमें किसी ना किसी तरीके के क्लूज तो दिए ही जा रहे हैं। इसका मतलब है कि तुम्हारा काफी सारा समय जो है यहाँ पर बच जाने वाला है आइडिया जर्मिनेशन में। मतलब तुम बार बार ये नहीं सोचोगे कि यार आइडिया जनरेशन के लिए अभी मेरे को ये करना है वो करना है, काफी सारा समय तुम्हारा यहाँ पर बच सकता है। अब तुम्हें बस ये ध्यान रखना है कि अगर सामने वाला तुम्हें कुछ आइडियाज दे रहा है तो नेचुरली वो तुमसे ये एक्सपेक्ट करेगा कि तुम अच्छा आइडिया डेवलपमेंट करो। तो अगर ये पेपर तुम्हारे सामने आता है जिसके क्वेश्चंस मैंने अभी तक बताया कि फिक्स रहने वाले हैं, तो ये पेपर अगर तुम्हारे सामने आता है तो तुम्हें ये ध्यान रखना है कि जितने भी क्लूज हैं ये सारे के सारे क्लूज को तुम यूज करके अपने लैंग्वेज में इनका डेवलपमेंट कैसे करते हो उसके नंबर है, ठीक है। आपने को अपने दिमाग में कोई आइडिया निकाला और फिर उसे लिखा, ठीक है, कोई बात नहीं, बट इन क्लूज को यूज करके उन्हें डेवलप करके तुमने जो एग्जैक्ट फॉर्मेट में लिखा है उसके नंबर तुम्हें मिलने वाले हैं, ये तुम्हें याद रखना है। तो तुम्हारी प्रैक्टिस भी वैसे ही होनी चाहिए।
इसके बाद में आता है हमारा सबसे ज्यादा खतरनाक सेक्शन जो कि लिटरेचर टेक्स्ट बुक और सप्लीमेंट्री रीडर का है। ये 40 मार्क्स का सेक्शन है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन है। यहाँ पर तुम्हें सबसे पहले तो ये ध्यान रखना है कि तुम्हें सबसे पहला वाला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 7 देखने को मिलने वाला है, जहां पर तुम्हें एक्सट्रैक्ट्स देखने को मिलने वाले हैं और दो एक्सट्रैक्ट्स में से कोई भी एक एक्सट्रैक्ट तुम्हें करना होता है। अब तुम देखो यहाँ पर अगर तुम्हें ये, ये वाला क्वेश्चन बहुत अच्छे से, बहुत अच्छे से फोड़ना है ना, तो तुम्हें ध्यान रखना है कि तुम ना हर एक जो तुम्हारा कह सकते हैं पोएम जो है उसका हर एक जो एक्सट्रैक्ट है उसको अच्छे से पढ़ोगे और इतने अच्छे से पढ़ोगे कि उससे आने वाले सारे क्वेश्चंस तुम्हें आए। यानी कि अगर तुम इस क्वेश्चन में अच्छे मार्क्स लेकर आना चाहते हो तो तुम केवल पोएम की समरी पढ़कर नहीं जा सकते। अगर तुमने केवल अ थिंग ऑफ ब्यूटी की समरी पढ़ ली और इस तरीके का क्वेश्चन आ गया जिसमें तुम्हें एक्सट्रैक्ट दिया है और नीचे तुमसे क्वेश्चंस पूछे हैं और वो भी कॉम्बिनेशन में एमसीक्यूज और साथ ही साथ में सब्जेक्टिव के, तो तुम यहाँ पर एक्चुअली अपने मार्क्स लूज कर दोगे क्योंकि समरी से यहाँ पर काम नहीं बनेगा। तुम्हें ध्यान रखना है कि इस तरीके के क्वेश्चन के लिए तुम्हें एक्सट्रैक्ट एकदम अच्छे से आना चाहिए। इसका मतलब है कि तुम्हें एक एक स्टैंजा अच्छे से पढ़ना है। अच्छा, याद रखना कि ये तुम्हारा पोएट्री वाला सेक्शन है। पोएट्री वाला सेक्शन है मतलब लिटरेचर में पहला क्वेश्चन जो तुम्हें एक्सट्रैक्ट का मिलेगा वो पोएट्री सेक्शन में से मिलेगा। तुम्हारी 5 पोएम्स हैं, उन 5 पोएम्स में से 2 पोएम्स तुम्हें यहाँ पर देखने को मिलने ही वाली है और उन दोनों में से कोई भी तुम चूज कर सकते हो। यानी कि अगर इन 5 पोएम में से मैं कोई भी 3 पोएम्स बहुत अच्छे से प्रिपेयर कर लूं तो उसके चांसेस है कि यहाँ पर वो मुझे मिल ही जाएंगी। अब ये जो पोएम्स हैं इनके तुम्हें एक्सट्रैक्ट्स बहुत अच्छे से करने हैं क्योंकि अगर तुमने एक्सट्रैक्ट्स अच्छे से नहीं किए तो तुम ये वाले क्वेश्चंस अच्छे से अटेम्प्ट नहीं कर पाओगे। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर 8 जो तुम्हें यहाँ पर देखने को मिलता है वो क्वेश्चन नंबर 8 तुम्हें अगेन एक्सट्रैक्ट से मिलता है। 2 एक्सट्रैक्ट है, कोई भी एक एक्सट्रैक्ट तुम्हें करना होता है। याद रखो कि ये वाला जो है ये तुम्हारे विस्तार से होता है, ये वाला क्वेश्चन तुम्हारे विस्तार से होता है। तो तुम अपनी सप्लीमेंट्री रीडर को एकदम से ऐसे मत समझो कि भाई ये तो कचरे समान है, इसको तो बिल्कुल ही नहीं पढ़ना, इसको तो देखना ही नहीं है। याद रखो कि एक पूरा एक्सट्रैक्ट इससे है, यानी कि इसके हाथ में 4 नंबर तो 100% आ ही गए हैं। अब यहाँ पर भी तुम्हें 2 एक्सट्रैक्ट मिलेंगे और 2 में से कोई एक तुम्हें चूज करना होगा। तुम्हें यहाँ पर इस तरीके के क्वेश्चंस देखने को मिल रहे हैं जहां पे तुम्हारी अंडरस्टैंडिंग, तुम्हारा एनालिसिस, इनफैक्ट तुम्हारी वोकैबुलरी को भी टेस्ट किया जा रहा है। अगर तुमने अच्छे से चैप्टर को नहीं पढ़ा है, अगर तुमने एनसीईआरटी की एक अच्छी सी रीडिंग नहीं लगाई है, तो ये क्वेश्चंस तुम्हारे लिए डिफिकल्ट हो सकते हैं। तो तुम्हें ध्यान रखना है कि हर एक चैप्टर की एनसीईआरटी से कम से कम एक बार रीडिंग तो हो ही हो। जैसे यहाँ पर टाइगर किंग से क्वेश्चन आ गया और टाइगर किंग से क्वेश्चन आया सीधा सीधा कंप्लीट द सेंटेंस अप्रोप्रिएटली। तुमसे सेंटेंस को कंप्लीट करने के लिए बोल दिया और तुम्हारे पास कोई ऑप्शन नहीं है, तो तुम यहाँ पे इस ब्लैंक के अंदर जो भी लिखने वाले हो तुम्हारी तरफ से वो तुम्हारा बेस्ट है। बट वो तुम कैसे फाइंड आउट करोगे, वो तुम तभी फाइंड आउट कर पाओगे जब तुम्हें या तो ये एक्सट्रैक्ट अच्छे से समझेगा या फिर तुम एक्चुअली चैप्टर को इस तरीके से पढ़कर गए हो कि तुम्हें इनफैक्ट इस एक्सट्रैक्ट को पढ़ने की भी जरूरत नहीं है। ऐसे ही तुम यहाँ पर टाइम सेव कर सकते हो। इसके बाद में आता है तुम्हारा क्वेश्चन नंबर नाइन। क्वेश्चन नंबर नाइन के अंदर जो तुम्हें एक्सट्रैक्ट्स देखने को मिलेंगे ये फ्लेमिंगो के प्रोज सेक्शन से होंगे, यानी कि फ्लेमिंगो में से आने वाले आठ चैप्टर में से तुम्हें दो चैप्टर तो यहीं पर देखने को मिल जाएंगे और उनमें से कोई एक चैप्टर तुम्हें करना रहेगा। याद रखना कि ये भी छह नंबर का आएगा। अगर ये छह नंबर का है, मतलब मैं फ्लेमिंगो की तैयारी अगर करती हूँ तो मुझे फ्लेमिंगो में छह नंबर का एक एक्सट्रैक्ट और इसके साथ में हमने जो एकदम पहले वाला क्वेश्चन देखा था, ठीक है, जो हमारा सबसे पहले वाला क्वेश्चन था ये वाला, ठीक है, छह नंबर वाला जो पोएट्री का था, ये मिल जाएंगे। मतलब फ्लेमिंगो से मुझे सीधे सीधे बारह नंबर तो मिल ही रहे हैं, चार नंबर मेरे विस्तास से हैं। तो मेरे को फ्लेमिंगो बहुत अच्छे से करना है। अगर मैंने अभी तक कुछ भी पढ़ना शुरू नहीं किया है तो मैं सबसे पहले फ्लेमिंगो पढ़ने से शुरू करने वाली हूँ। इसके बाद में जब मैंने यहाँ पर अपने ये क्वेश्चन देखे, प्रोस का ये है, अगेन मेरे पास ऑप्शन आएगा, यहाँ पर एक क्वेश्चन लास्ट लेसन से है और दूसरा वाला जो क्वेश्चन है वो लॉ स्प्रिंग से है। यहाँ पर भी जो क्वेश्चन है वो आपकी अंडरस्टैंडिंग, आपकी इंटरप्रिटेशन को चेक करता है, चेक करता है कि आपको थीम अच्छे से समझ में आया या नहीं। इनफैक्ट आपने अच्छे से पढ़ा और आपको ये चीज समझी कि नहीं, ये भी आपको पूछा जाएगा। अगर आपने सोचा है कि यार मैंने एग्जाम क्लास के अंदर आर्मी ऑफ बेयरफुट बॉयज जो है क्या था क्या नहीं था वो भूल गया मैं और मैं छोड़कर चला गया और अब इसमें तो एग्जाम में नहीं आएगा, यहाँ पर बस आपको वही देखने को मिल जाएगा। किसी भी चीज पे कोटेशन मार्क लगाकर आपसे पूछ लिया जाएगा। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर टेन से तुम्हें देखने को मिलने वाले हैं छह क्वेश्चन। ये छह क्वेश्चंस में से तुम्हें कोई भी पांच क्वेश्चन कर लेने हैं। ये जो पांच क्वेश्चंस हैं, ये पांच क्वेश्चंस तुम्हारे लिए दो दो नंबर के होने वाले हैं। ये इतने ज्यादा इनडायरेक्ट क्वेश्चन नहीं है, बट ये बहुत ट्रिकी क्वेश्चंस हो सकते हैं। तुम अगर सोच रहे हो कि सिर्फ और सिर्फ स्टोरी पढ़ने से तुम्हारा काम चल जाएगा तो ऐसा नहीं है, क्योंकि यहां पर तुम देखोगे कि किस तरीके से हम लोग को इन्फेरेंस पूछी है। पहले वाले क्वेश्चन के अंदर हमसे इन्फेरेंस पूछ ली है कि यार राजेंद्र प्रसाद ने जो you know lawyers के साथ कंसल्टेशन किया था मोतीहारी में, इसका क्या इन्फेरेंस है, इससे तुम क्या समझते हो। इसके बाद में आप देखोगे कि किस तरीके से नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया है वो तुम्हें राइटिंग स्टाइल पर पूछ लिया गया है, नरेशन स्टाइल पर पूछ लिया गया है कि किस तरीके से डगलस ने बहुत ही ज़्यादा you know बहुत विविड तरीके से, बहुत विविडली अपना पूरा एक्सपीरियंस हमें शेयर किया। इनफैक्ट इतने अच्छे से कि पूरी इमेज हमारे दिमाग में बन गई। तो हम लोग एज अ रीडर इसको कैसा फील करते हैं, इस नरेशन के बारे में क्या फील करते हैं, तो तुम्हें देखने को मिलेगा कि ये जो क्वेश्चन है ये सिर्फ स्टोरी तक लिमिटेड नहीं है, ये तुम्हारे तुम क्या फील करते हो उस टेक्स्ट को पढ़ के, ऑथर ने कैसे लिखा, ऑथर की नरेशन, ऑथर की नरेशन या ऑथर की राइटिंग स्टाइल, कैरेक्टर का आ, के एट्रीब्यूट्स, इन सब पे क्वेश्चंस तुम्हें पूछे जा रहे हैं।
इसके बाद में तुम देखोगे कि यहाँ पर तुम्हें एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा एंड फाइनली तुम्हें यहाँ पर विस्तार से भी क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। विस्तार से तुम्हें तीन क्वेश्चन पूछे जाएंगे जिसमें से दो ही क्वेश्चन तुम्हें करने रहेंगे। याद रखना कि यहाँ पर भी डायरेक्ट क्वेश्चन है, बट ये डायरेक्ट क्वेश्चन स्टोरी से नहीं है। बहुत बार तुम्हें ऐसा लगता है कि सिर्फ स्टोरी पढ़ने से तुम्हारा काम चल जाएगा, ऐसा नहीं है। जैसे कि तुम यहाँ पर देखते हो question number two, what does the play on the face of it suggest about the importance of empathy in overcoming prejudice and stereotypes. अब देखो यहाँ पे तुम्हें बहुत ही ज्यादा टाइटल ओरिएंटेड आंसर लिखना है, तुम्हें थीम ओरिएंटेड आंसर लिखना है, तुम्हें बताना है कि on the face of it actually ये किस चीज के बारे में बात करता है और ये कैसे हमें बताता है कि, uh, you know हम लोगों को कैसे एम्पथाइज करना चाहिए उन लोगों के साथ में जो स्पेशली एबल्ड होते हैं, एंड ऑफ कोर्स मतलब वो कैसे हमारी एम्पैथी जो है वो मदद कर सकती है इन प्रेजुडिसेस और स्टीरियोटाइप्स को खत्म करने के लिए। तो ये तुम्हें तभी आएगा जब तुम अच्छे से थीम पढ़कर गए होगे। इसके बाद में तुम देखोगे कि तुम्हें यहाँ पर लॉन्ग आंसर क्वेश्चन देखने को मिल गया है। ये लॉन्ग आंसर क्वेश्चन में तुम्हें पैरेलल क्वेश्चंस देखने को मिल रहे हैं, यानी कि सिर्फ एक चैप्टर को अच्छे से पढ़ने से काम नहीं चलेगा। यहाँ पे तुम्हें कीपिंग क्वाइट और रोड साइड स्टैंड के अंदर एक पैरेलल ड्रॉ करा हुआ मिल गया है। दैट मीन्स तुम्हें दो चैप्टर में तुमने जो पढ़ा है, तुमने दो यहाँ पर खास करके दो पोएम्स में जो तुमने पढ़ा है वो तुम्हें एक ही आंसर के अंदर लिखना है। यहाँ पे ना तो सिर्फ तुम्हारा you know उस पूरे चैप्टर, उस पूरे पोएम को रिकॉल करना काम आएगा, उन दोनों को जोड़कर आइडियाज को डेवलप करना भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा। अगर तुम्हें इस सेक्शन को मास्टर करना है, अगर तुम्हें लॉन्ग आंसर क्वेश्चन को मास्टर करना है, तो तुम्हें इस तरीके के बहुत सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस करते रहने पड़ेंगे। तुम जितने मर्जी चाहे दिमाग में पैरेलल्स ड्रॉ करो और ड्रॉ करके उन्हें सॉल्व करना शुरू करो, ताकि ना तो तुम इनके बारे में अच्छे से सोच पाओ, ना तो सिर्फ तुम इनके बारे में अच्छे से सोच पाओ, बट एक्चुअली उन दो को एक साथ यूज करके, एक साथ यूज करके डेवलप भी कर पाओ। ऐसा ही क्वेश्चन तुम्हें यहाँ पर विस्तार से भी देखने को मिल जाएगा, जहां पे तुम्हें दो चैप्टर्स को एक साथ रखा गया है या दो कैरेक्टर्स को एक साथ यूज कर लिया गया है, दो थीम्स या दो इवेंट्स को एक साथ यूज किया गया है और एक पैरेलल ड्रॉ किया गया है। डायरेक्ट क्वेश्चंस भी तुम्हें इस सेक्शन के अंदर देखने को मिल सकते हैं, बट ये मत सोचना कि वो भी एकदम you know स्टोरी से निकल कर आएंगे। तो तुम्हें एक स्टोरी के अंदर, एक चैप्टर या एक पोइट्री के अंदर बहुत सारे सेक्शंस है जो प्रिपेयर करने पड़ेंगे, राइट फ्रॉम द बिगिनिंग, जहां पे तुम्हें ऑथर के बारे में बताया जाता है, लास्ट में आते आते तुम्हें सारा जो भी तुम्हारा थीम तुम उससे कंक्लूड करते हो वहां तक हर एक चीज पता होनी चाहिए। तो literature is not about summaries any more, you have to read the NCERTs carefully. तो आज के इस पूरे सेशन के अंदर हमने ये देखा कि किस तरीके से अगर तुम english के अंदर हंड्रेड ऑन हंड्रेड लेकर आना चाहते हो तो रीडिंग कॉम्प्रहेंशन फिक्स्ड है। तुम्हें पता है कि तुम्हें डिस्क्रिप्टिव और फैक्चुअल क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है बिकॉज वही आएंगे। तुम्हें पता है कि ठीक है तुम नोटिस और इनविटेशन को हंड्रेड परसेंट तैयार करके जाने वाले हो, और फिर तुम चाहो तो लेटर टू एडिटर या जॉब एप्लीकेशन में से कुछ सेलेक्ट कर लो, चाहो तो आर्टिकल या फिर तुम, अ, रिपोर्ट में से कुछ सेलेक्ट कर लो। जब हम बात करते हैं हमारे लिटरेचर सेक्शन की, तो तुम्हें हर एक जो चैप्टर तुम पढ़ रहे हो, इनफैक्ट मैंने इंपॉर्टेंट चैप्टर्स की लिस्ट तुम्हारे साथ शेयर भी की है पिछले वीडियो में, तुम जितने भी इंपॉर्टेंट चैप्टर्स या सारे चैप्टर्स जो भी पढ़ रहे हो उनको एनसीईआरटी से एक बार ज़रूर रीड करो। और अबाउट द ऑथर से लेकर थीम तक सब कुछ तुम्हें उसके बारे में पता होना चाहिए। एंड यहाँ पर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट, अ, जो है वो है तुम्हारी राइटिंग स्किल्स। तो मैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर तुम्हें बताने वाली हूँ कि खुद से बनाकर तुम्हें आंसर कैसे लिखना है ताकि इस तरीके के क्वेश्चंस को तुम आंसर कर सको। बट उस नेक्स्ट वीडियो को अगर तुम चाहते हो कि तुम मिस ना करो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दो, इस वीडियो को लाइक कर दो और शेयर करो अपने फ्रेंड्स के साथ में जो कि अभी तक सो रहे हैं और बिल्कुल भी सीबीएसई के सैम्पल पेपर पैटर्न के हिसाब से नहीं पढ़ रहे हैं। ठीक है, and I will see you in the next one. Thank you so much for watching. Bye bye, take care.